Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ जो हेयर मास्क शेयर कर रही हूँ, इससे ना सिर्फ आपकी Hair growth डबल होगी बल्कि ये आपके बालों को सिल्की और शाइनी बनाएगा। natural henna के बारे में तो आप सभी जानते होंगे कि ये बालों के लिए कितनी अच्छी होती है। तो आज के हेयर मास्क का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है natural henna. इसके बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। ये ना सिर्फ एक नेचुरल कंडीशनर की तरह वर्क करती है बल्कि Hair growth बढ़ाती है और जो डैमेज हेयर होते हैं उन्हें रिपेयर करने में हेल्प करती है। सेकंड मैं ले रही हूँ curry leaves. Curry leaves hair growth को तो बढ़ाता ही है, बट अगर आपको hair fall की प्रॉब्लम हो रही है तो ये उसे भी बहुत अच्छे से ट्रीट कर देता है। थर्ड हम यहाँ पर ले रहे हैं एलोवेरा जेल। ये मैंने नेचुरल लिया है। ट्राई करें कि आप जो भी हेयर मास्क यूज़ कर रहे हैं उसमें आप नेचुरल इंग्रेडिएंट का ही ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। इस मास्क में एलोवेरा का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, बट अगर आपके पास Curry Leaves अवेलेबल नहीं है तो उनकी जगह पे आप फेनुग्रीक शीट्स भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर एलोवेरा जेल नेचुरल नहीं मिल रहा है तो आप मार्केट का भी एलोवेरा यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान रखें कि वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल हो। एलोवेरा अच्छी स्कैल्प की प्रॉब्लम को दूर करता है और ये Hair growth को बढ़ाता है। अगर आपके हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं तो इसे रेगुलर यूज़ करने से उनकी ड्राइनेस भी दूर हो जाती है। इसका जूस हमने निकाल लिया है। अब इन तीनों चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपके पास natural henna लीव्स नहीं मिल रहे हैं तो आप मार्केट से हंड्रेड परसेंट प्योर henna को यूज़ कर सकते हैं, बट कोई भी केमिकल वाली मेहंदी का प्लीज़ यहाँ पर यूज़ ना करें। लास्ट में मैं ले रही हूँ Bhringraj powder. इसकी हेल्प से आप अपने बालों को बहुत तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी क्वांटिटी मैंने टू टीस्पून ली है। इसे आपको मिक्स कर देना है हेयर मास्क में और हमारा हेयर मास्क बनके रेडी हो जाएगा। इसको आपको हेयर पे अच्छे से अप्लाई करना है, पूरी स्कैल्प पे। ध्यान रहे कि आपकी स्कैल्प जो है वो क्लीन होनी चाहिए, डर्ट नहीं होना चाहिए, तभी आपको इसका पूरा बेनिफिट मिलेगा। हाफ एन आवर तक आपको इसे रखना है और उसके बाद क्लीन वाटर से इसे वॉश कर देना है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप चैनल को subscribe भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video.